डिश्टल जमाने में जिस तरह से नई-ईई सुक्सुर्दाय बढ़ गई हैं उसी तरह से अपरादियों ने भी नए-ईए तरीके अपना लिये हैं अपरादि इस तरह से आपको गुमरा करते हैं फोन पर कि आप ना चाहते हुए भी उनको अपनी सारी जानकारी बता देते हो हमारे सांथ ऐसे भेखती हैं जो साइवर ठगी के सिकार होते होते बड़ी मुश्किल से बचे हैं तो आएए जानते हैं कि साइबर ठगों से किस तरह से वो आज अपने आपको बचा पाए जंत्रवाद में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो उसके बाद आपके पास फोन आता है और फोन पर जिस तरह से बताया गया मुझे कि आप साइबर ठगों के सिकार होते होते बचे हैं तो फोन आया सबसे पहरे किस तरह की सुरुआत हुए दिए मेरे रोज सुवे ऑफिस के लिए कम से कम डेर घंटे का सफर रहता है कि मैं ऑफिस तक पहुचू तो इस डेर घंटे में लगभग लगभग अब लगा के चलिया आज सोमवार का दिन है तो थोड़ा रोड में ट तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने अन्नोन नंबर से फोन रिसीव किया तो इस पर ये इन्फरमेशन मेरे को मिलता है कि ये एक आई विर कॉल था जिस पर ये था कि आपका जो अधार कार्ड है उससे जो नंबर रिजिस्टर्ड है वो सारे नंबर दोपर बारा बजे से बंद कर दिया जाएंगे अधिक जानकारी के लिए एक संक्या दी जाती आप उस नंबर को प्रेस करें तो मैंने पहली बार में प्रेस नहीं किया तो उसने दोबारा रिपीट किया यह statement अब जब repeat किया तो मैंने चलो ठीक है समझते हैं कि exactly क्यों बंद हो रहा है तो अब वो चीज को जैसे ही मैंने प्रेस किया तो वो मेरे को एक online IVR connections पे ले गया जहां पे कोई शक्स थे जिन्होंने मेरे को सारा information देने के लिए बोला कि आपका नाम क्या है कहां से बात कर रहे हैं क्यों आपने कॉल किया और उन्होंने बताया कि वो T.R.A.I. से है तो अफकोर्स इबाद है T.R.A.I. एक हमारा संगस्ता है जहां से एक चीज़े manage की जाती है इस चीज़ को मद्दे नजर अखते हुए मैंने फिर उनको अपना जानकारी दिया और मैंने उनको यह बरीफ किया कि मेरा एक ही नंबर है और मेरे अधार कार्ड एक ही नंबर से लिंक्ट है जिस पर कि उन्होंने बोला कि यह बारा बजे बंद हो जाएगा तो उस इंफॉरमेशन पर उन्होंना मेरे को बताया कि आपके अधार कार्ड पर लखनों में कोई जियो का नेटवर्क ब्राडवैन लिया गया है जिसका उन्होंने मैं एक एड्रिस दिया कि इस एडरिस से लिया गया है तो क्या आपने लिया है मैंने बोला जी नहीं तो उनका स्टेटमेंट ये था अगर आपने ने लिया तो आपने कहीं होटल में तो ये अधरकार्ट नहीं दिये अब जाहिश सी बात है हम लोग बाहर जॉब करते हैं कोई भी आता जाता रहता है कहीं भी जा सकते हैं फिर उनना ये इंफर्मेशन में दिया कि क्या आपने इंशॉरेंस किसी कंपनी को तो ने दिया क्यों क्या पता उसने कुछ गलत किया हो ये सब चीज़े जब डिसकेशन में आया तो मैंने उनको सला मांगा कि आप बताए इसको कैसे हम लोग स्टॉप कर सकते हैं या किस तरीके से इस चीज़ से बच सकते हैं तो उनका मेरे को इंफर्मेशन जो था वो कुछ हद तक मेरे को वहाँ पर थोड़ा डाउट हुआ कि exactly वो जो बोल रहे थे उन्होंने मेरे को बोला कि आपको हजरत गंज स्थाने में जा करके कंप्लेन लिखवाना पड़ेगा और अगर आज सुबह साड़े गैरा तक उनके पास इमेल आ जाती है हजरत गंज स्थाने से मेंशनिंग कि आपका नंबर आपका अधारकार्ट गलत नहीं है या आपने कोई गलत काम नहीं किया तो हम आपका नंबर बंद नहीं करेंगे उसी बात पर मैंने बोला कि मैं दिल्ली रहता हूं मैं कैसे आपके पास लखनो जले जाओंगा तो उन्हों नहीं को बोला ठीक है इसके अल्टरनेट आप्शन है हम आपको होट लाइन से कर देते हैं अच्छा जी तो जैसे उन्हों नहीं को बता दिया कि आपका मोईल बंद हो जाएगा सब कुछ बंद बिल्कुल इसके बाद आप मतलब क्या अंदर से डर गए अफकोर्स एक नंबर है एक नंबर बैंक पर एजिस्टर एए एक नंबर सारे घर वाले जानते है अचानक से बंद हो जाएगा लोग डर जाएगे कि हुआ क्या तो तुरंत उन्होंने मेरे को बोला इस कॉल को आगे प्रसीड करने के पहले आपको इन्फोर्मेशन देना च अब मैं सुबह गाड़ी चला रहा था तो मैंने बोला ठीक है मैं गाड़ी साइड में पाक कर देता हूं तो मैंने गाड़ी के अंदर से बातचीत किया तो उन्होंने मेरे को कनेक्ट किया लखनों में लखनो थाने में कोई दिनेश कुमार जी करके है उनके साथ अच्छा बाल ये ऑड़ा थी की वाइस कॉल थी पहले वइस कॉल थी उसी नंबर पर कॉल कनिक्ट वा जब बात हुए अब दिनेश जी से दो उन्होंने फित पूरा इंफर्मेशन दोबारा ले उनको पूरा विस्तार में बता है कि तो उनकी कुछ जान का रही तो उन्होंने बढला कि थीक है जैसे कि आप बता रहे हैं तो हमें लगता है कि आपकी कोई गलती नहीं है तो आपको हम लोग एक वाइस रेकॉर्डिंग के थुरू क्योंकि पुलिस के निया सौफट्वर है टेलिग्राम के नाम से उस टेलिग्राम में आपका सारा वाइस शूट किया जाएगा र और वह कोट में पेश की जाएगी कोट के लिए करेक्ट अगर आप बिलकुल सही है और आपका सारा जोभी क्लेम है जो भी आपके एलिकेशन से वह वेवाफ हो जाते तो आप बिलकुल फुरी है कोई दिक्कत नहीं है इस डिएशन में आप सिटी के बाहर कहीं नही जा सकते अब देश के बार कहीं नहीं जा सकता बिनाई जाज़त के तो मुझे तो वहाँ पर थोड़ा यह हुआ कि ऐसा क्या कर दिया मैंने कि जिसकी वज़े से मेरे को यह सब चीज़ बोला जा रहा है चलो कोई दिक्कत नहीं पुलिस वाले आज कर आज कर आज आ जाते हैं बोगी उन्होंने मुझे हिल्प किया arguments फिर उन्होंने मेरे को बोला कि थी के इसमें देखे एडेट औरेट कर एक आइड़ ओका वो आइडिया आईड़ आइड़िया है जैसे ही मैने उसको दिया इस that के पहले उन्हों ने मेरे को बोला कि आपकाम किजिए यूपी गॉवर्मेंट पुलिस का एक वेब साइट उस पर जाएए वह जा कर कि चेक किजिए कि इसमें लखनो पुलिस का क्या नंबर आ रहा है तो जैसे मैंने किया तो उन्हों ने बोला कि हजरत गंस्थाने का नंबर यह और तेज़ तेज बताईये तो मैंने चुलो ठीक है मैंने पढ़के कैस का आपके पौन नंबर साइफ पड़ा पर आपके टीक है तो आपका छिक तो फूह ऑचा है तो वहां पी थोड़ा से डर लगता है कि यहार मैं सही जगा जा रहा हूं क्या कर रहा हूं अपने खुद उसको मतलब गूगल पे जा के सर्च मारा उन्हों नहोंने को खुद बोला नंबर जो इसमें लिखे हुए दिखे बिल्कुल उसमें दो नंबर हैं एक सेच्छो का नं विदिन 2-3 seconds 5 seconds मेरे पास कॉल हिट कर या उसी नंबर से मैं बोला मैं कॉल पिक करता हूं सर ने ने इस कॉल को काटी इसको मत ठाइगा इसको कार दो से उसको मत ठाइए और चेक करने के लिए अपका नंबर की आप मेरे को समझ जाए कि बिल्कुल जो भी जो भी जागा से ठोड़ा ओठनिसिडी बन जाता है तो जैसे यह हुआ तो मैंने उनको बोला कि कोई दिक्कत नी है आप मेरे को बताइग क्या से का इसको हम लोग रिकवर कर सकते हैं तो उनका पॉइंट मेरे को यह था कि आप टेलिग्राम डाउनलोड कर चुके हैं तो यह यह डिटेल उन्हें अमरे को टेलिग्राम पे वाइस कॉल किया जिस पर लिखावा था लखनो पुलिस तो वहां पी थोड़ा अथेंटिसिटी बना लेकिन टेलिग्राम पे क्या होता है कि आपको नंबर नहीं दिखा मेरे को और मैं पहली बार टेलिग्राम यूज कर रहा हूं तो मैंन तो मुझे उन्हें वीडियो अन्हें किया उन्हें बोला नेट्वर्क थोड़ा सा फ्लक्ट्वेट करें इस वज़े से अभी आपको लंबा वीडियो अपना अन्ने करूंगा आपका वाल आपको जारी रखना है प्लस फोन की बैटरी कितनी आपके पास तो मैंने बोला 65 प किया और मेरे गाड़ी में एक फेसिलिटी यह आता है जिसमें कोई भी अन्नोन नंबर से अगर हाइड किया वह नंबर भी कॉल आता है तो वह डिस्प्ले होता है उसका भी मेरे पास पूरूफ है मैंने फोटोस ले रखी है तो जैसे यह चीज हुआ तो उन्होंने वीडिय कहानी सोना फिर पिर अन्होंने मेरे को बोला चलिक कोई बात है यह आइड फ्रॉड का किस अप इस पर मेरे को टेलिग लिग दिए रखा अपना पूरा नाम और एड फ्रॉड मैं आपको आप अ जो ए फाल नंबर वो देता हूं उन्होंने मेरे को एड पर लिख्या पले अ तो अपने बाते क्यों करना बताई एक्जाक क्या हुआ आपको मैं रेकॉर्डिंग अन करूं अश पर आपके आसपास कोई नी ओना चाहिए उन्हों नो ने बोला जो पहले वाले परशंथ है शाम कर वही पात बोला तो उनको मैंने पूरा विस्तार कि यह चीजे हुआ है तो को बना लेके हम होटलाइन पे हीटकॉर्टर कर लेते हैं और पता कर लेते कि अपके आपके अगिए केस तो नहीं वहा है जब यह चीज बोला तो मैंने बोला पता क्ली जब हम थोड़ी ना कुछ गलत किये हैं तो पता नहीं मेरे को ऐसा कुछ लगा कि जैसे अज रुकी ट कि अपना बताइए हमने रिकार्ड कर रहे हैं अथेंटिक कर रहे हैं इसको बताइएगा कनफर्म कीजिएगा रकेश बेनर्जी कनफर्म तो उन्होंने मेरे को बोला तुरंत हेड़कोर्टर से उनको वाइस पर यह आता है कि यह क्रिमिनल है क्रिमिनल है इनके नाम पे 6-7 केस सब्सक्राइए और यह कोई संजय पाटी लें उनके साथ जोड़े हुए है 38 कोई घोटाला है जिस पर जोड़े हुए ऐसे बहुत सारी चीजे एलिगेशन्स लगा जो कि मुझे बिलकुल नहीं पता जब डराने का पूली तरह से बिलकुल समझे प्लस उनने बोला यह CBI के 38 की मैं रेंट पे रहता हूं उनने बोला यह सब इन्वेस्टिकेशन कोट करेगी मैं बिलकुल सही बात है अगर आप यह चीज रेकॉर्ड कर रहे हैं तो आई बिलीव कि यह सारी रेकॉर्डिंग आपकी जाएस जगा में जाहेगी जबकि मुझे बिलकुल नहीं पता थे टेलिग्राम में कोई रेकॉर्डिंग नहीं होती तो इन्होंने बोला में जादा डिसकुशन नहीं करूंगा आपका केस काफी पेचीदार वारंट निकला हूँ आपके नाम पे मैं एसोचो साब को आपका कॉल ट्रांसफर करता हूँ एसोचो साब भी बिलकुल फ्री यह तो वैनर क्या कर रखें सर ने आपके नाम पे ऐसे आपके रस्ते खड़ा हूँ सर ने आप ऐसे कैसे आपके नम पे वरेंट है शुकर मनाई है आपका पास हमारा फोन चला गया नहीं आपको पुलिस उठा कि लाटी आपश से मैं कोई दिक्कति इस गलत थोड़ी नाम यह वह ऐसे वैसे आज बहुत केसे चले लोग ऐसे इंशुरेंस पी इंशुरेंस के नाम पर पैसा उठागे गाया बोजाते हैं पता निया आप भी ऐसे कुछ कर रहे हैं कि नहीं कर नहीं कुछ पता निया तो काफी सरे लिकेशन लगाए उस ग्राउंड पर मैंने को यह भी स्टैंप लग चुका था साइन हो चुका था रहक तो लेकिन फिर वही आजदत है मेरी थोड़ी श्क्रेंशॉट लेने के तो मैंने ले लिया उस वह ररेंट के साथ एसेट वारंट का भी एक इशू था और एक मेरा एरेस्ट वारंट का भी था ज्सा दोन एक साब्सक्रच तो एसेट में उन से पुचाई क्युकि मेरा कोई घर नहीं यह तो अब कैसे मेरा एसेट किसकी बारे में बारे में कह रहें बैंक अगाउंट वहाँ ठोड़ा मेरे दिमाग में यह क्लिक किया कि हा कहीं ना कहीं है फ्रॉट का मैं शिकार बनने जा रहा हूं तो उस पॉइंट पहले कोई दिकत्ट निया सर मैं आपको जो भी चीज़ इंफर्मेशन चीम बिलकुल आपको दूंगा पूरी को आपको जैसे की आप कहरे को आपको जो बता करें अब आपको नेक्स कॉलम सी बाफिसर को देंगे वो आपको जो इनफरमेशन मांगेशन तरह बैपको सारा कि आप अभी कहां पे हैं यह सवाल था तो मैंने बोला मैं रोड पे खड़ा हूं गाड़ी में बैठा हूं आपको जो सवाल कर सकते हैं नहीं आप पे काम किजिये आपको मैं जो इंफरमेशन दे रहा हूं आप यह चीज अपनी वाइफ अपने मम्मी पापा फ्रेंड्स किसी वाकील किसी को भी इंफरमेशन नहीं देंगे क्योंकि यह मुस्ट वरेंट और मोस्ट वंटेड केस है तो मैंने वड़ा उनको मैंने जस्ट एक आउट ओफ दा क्यूर सिटी मैंने बोला सर एक पॉकेट मार भी अपने बारे अपने बारे अपने गारजन को और अपने कमरा ले ली जिए तो मैंने बोला सर कमरा तो मैंने लूओंगा नहीं घंगा झाल नहीं वारेंट लंबा चलने वाल आप गारी में कितनी दिर बैठेंगे गाडी की अउन कर लिजे या जो तो नहीं लेकिन मैं होटल नहीं लूँगा कि गूमा के दुबारा घर जा सकता कू उपने औफिस जा सकता हूं साथिए फिक्री काड़ी से काल कर सकता हूं आपके केवी मैं कहलaren कर्सक्ता हूं अबको जो इंफर्मेशन से पूरा दूंगा लैप टब के साथ है मैं यहीं जब कि लैप टॉट बेरे साथ ही होता है ठीक बब मुबाइल कैमरा के दिखाई आपके गाड़ी में क्या-क्या है तो मैंने कोई कैमरा तो नहीं लगा मैंने सारा इंफॉर्मेशन उनको दिखाया जब यह डिसकेशन्स वह तो उनका स्टेट्मेंट ए था कि नहीं नहीं मैं तो आपको ऐसा जाने नहीं दे सकता कि है अभी तो कॉल आया है कोई दिककत है हम आपको पूरा कॉपरेट करेंग ठीक है अब फोन मत काटिएगा म्यूट मत कीजिएगा क्यामरा बंद कर जिजे मैं बड़ा बीस मिन लगें मुझे पूंचने में जैसे मैं पहुंचता हूं मैं को कि करता हूं और मैंको खुद कॉ को अब बात करते हैं तो जैसे मैंने इन्वोर्मेशन उनको म्यूट हटा करके उनको बताया तो उन्होंने मुझे को तुरंथ बोला की तो फिर आप वहीं पर जाकर बात कीजिए वही आपको हैंप करेंगे और कुछ होता है तो हमारे से मत बात कीजिएगा तो इतने के पसके लिए सारा बैंक अकॉंट्स बंद करा दियें, फ्रीज करा दियें, यॉपियाई वगरा बंद करा दियें, तो मैं मेरे यह ही कहना है, कि जितना हम लोग स्मार्ट वर्ल्ड में स्मार्ट बन रहे हैं, वही पड़े लिके लोग इतने उन अनजुकेटर वाला काम कर रहे ड़ा करके, मतलब इस तरह का एक सड़ियंतर रच्टे हैं, कि अगर जो जानकार थोड़ा सा ड़ा देते हैं, इस तरह से कि नॉर्मल पर्शन के लिए सबसे बड़े दिक्कत यह होती है, कि वो पर्शन यह सोचता है, कि यार मैंने कुछ किया नहीं, अगर मेरे को कुछ हो तो मेरे घरवाले क्या करेंगे, दूसरा, उन्होंने इस बात पर यह बोला कि आपके सारे एसेट्स फ्रीज हो जाएंगे, एसेट्स का मतलब हमारे लिए लिक्विड एसेट्स हमारा अकाउंट होता है, उस एसेट को अगर आफ फ्रीज कर देंगे, तो हमारा घर कैसे चले उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे होगे, जिनका जो यह वीडियो कॉल पर आते हैं, उसका भी लोग AI के तुरू कुछ और मॉफ्स वगरा करके अलग अलग गलत गलत काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं हम लोग स्मार्टों बन रहें, लेकिन इन लोगों की वज़े से स्मार्टनेस में भी कुछ न कुछ कमिया रह रही है, तो वस यह कि इसको कैसे चेकर, जो जानकार नहीं है, बिलकुल भी, और उसके लिए तो यह बहुत बली बात है, जो वीडियो कॉल है, वीडियो कॉल में कोई सिबल ओफिसर नहीं बैठा हुआ तो, उसमें पुलिस वाला ही बैठा ह है, लोग वर्दी पहन लेता है, कोई दो टार लगा लेता है, अपने आपको कुछ भी बोलता है, यह वो सकता है, उस तरह का बना के रखते हो, जहां से ही बात करते हैं, अगर काईदे से देखा जाए, यह सब ब्रेंस जो हैं, अगर इनके ब्रेंस को निकाल के अच्छ तर अब देखी, अगर मैं होटल चले जाता, मैं उनसे मिल लेता, मैं उनके कहने के अकोर्डिंग सारा इन्फॉर्मेशन उनको पास कर देता, तो कहीं नहीं कहीं मेरे अकोर्डिंग में जतना पैसा है, वो पूरा निकल जाता हूं, उनका परपज ही होता है, कि दराकर पहले इ टूसरा एक डर ये भी होता है, जैसे इन रहुना, तो मेरी गलती है कि मैं ले अधार काड दे दिया, मुझे यह भी डर कि कल को यही मेरा नंबर यही नंबर मेरा बंद करके वादार काट साइन करा के दुबारा से कोई सेम नंबर इशुना कर ले और उसमें ओटी भी ना आ जाए तो यह सब चीजे डर भी लगता है यह सब चीजों की वैसे चीजे गलत भी हो रही है मारकेट में इसके लिए आप क्या और संदेश देना चाहेंगे आम जनता को भी कि जैसे मालो जो आपके साथ जहां तक हुआ है अगर किसी और के साथ होता है तो आप क्या-क्या बचने के लिए क्या करेंगे मेरा सुजाव तो यह रहेगा कि अगर ऐसा कभी किसी को unwanted calls आता है तो पहला आपको information यह देना है कि हम अधार का information या किसी भी information बिना lawyer के नहीं देंगे वो सबसे बड़ा आपका rights है कि आप पुलिस वाले को भी अपना अधार काड या कोई भी details नहीं दोगे until and unless आपके साथ आपका वकील हो दूसरा अगर आपने गलत किया है तो warrant आपके घर पे आना चाहिए अगर आपके घर जाएगा तो आप उस समय पे यह चीजों को hold करेंगे दूसरा किसी भी unwanted third person आप से कोई भी information मांगता है जैसे कि for example अगर information की बात करें कि आप कहां रहते हैं आपका आधार का details क्या है आप का date of birth क्या है यह information अब उनको तब तक नहीं देंगा जब तक क्योंकि अगर वो मेरे नाम पर arrest warrant करने की बात करता है या मेरे को criminal के तोर पर देखता है तो उसके बाद सारा information होगा पौन पर अगर कोई भी कुछ पूषता है चाहे और legal ही क्यों ना हो लेकिन आपको कोई जनकारी नहीं देना है उनसे यह बोलो कि आप कहां बुलाना चाहते हैं वहां चले जाएंगे अपने थाने में चले जाएंगे पोट चले जाएंगे कोई टाइम होता है आज नहीं ज कब अकाउंट नमबर हम बता गए और OTP आई नहीं आई ऐसा भी कभी कभी होता बिना OTP पैसे निकाल के ले जाएंगे OTP भी अपने मोबाइल में ले ले लेंगे आपका मोबाइल बंद कराके तो जागरूग रहिए साइबर ठकों से जितने हो सके उतना बचो अन्नोन काल्स उठाओ नहीं अगर कोई फसाने की कोशिस करती है तो उसको बात ज्यादा न करके काट